राजधानी शिमला ऐतिहासिक भवन टाउन हॉल में जल्द हाई एंड कैफे खुलने जा रहा है। इसको लेकर दिल्ली की एक कंपनी के साथ नगर निगम ने समझौता कर लिया है और कंपनी हर साल हर महीने नगर निगम को तेरह लाख किराए के रूप में देगी। कंपनी द्वारा टाउन हॉल में अंतर्राष्ट्रीय ब्रांड की कंपनियों को काउंटर मुहैया करवाएगी, जहां पर लोगों को एक ही छत के नीचे विभिन्न तरह के खाने की चीजें मुहैया हो सकेंगी। इसको लेकर बीते दिनों दिल्ली में कंपनी के साथ एमओयू भी साइन किया गया है। ये कैफे टाउन हॉल के धरातल मंजिल में खोला जाएगा। टाउन हॉल की धरातल मंजिल 3800 वर्ग फुट क्षेत्र में फैला हुआ है, जहां काउंटर बनाए जाएंगे। वहीं आगामी तीन माह के भीतर यहां पर कैफे खोला जाएगा।
जो एमसी में हमने एक हाई एंड कैफ़े खोलना था जो टाउन हॉल का ग्राउंड फ्लोर है और उसके लिए हम ये जो टेंडरिंग प्रोसेस है वो H P D H P I D B ने की है। हम उनके भी धन्यवादी हैं और उन्होंने इस टेंडरिंग प्रोसेस को कंप्लीट करके वहाँ पे जो है एक जो पार्टी है उसको ये टेंडर दिया है। तो इसके अंदर कंसेशनिंग पार्टी एमसी होगी व कंसेशनर वो पार्टी होगी और जिसमें कि उनको जीएसटी को इंक्लूड करके तेरह लाख रुपए जो है महीने का एमसी को देना देना होगा और वो वहाँ पे एक हाई एंड कैफ़े चलाएंगे। इसके अंदर हमने अपने नोडल ऑफिसर जो हैं वो एक्सियन महोदय को इसमें अपॉइंट भी कर दिया है। वहाँ पे होपफुली उनके साथ बात भी हुई है। इकबाल सिंह नाम से एक पार्टी है दिल्ली से और वो होपफुली आने वाले तीन महीने के अंदर अंदर वो कह रहे थे कि वहाँ वो वहाँ पे जो भी उन्होंने इंटरनल फिटिंग्स और सेटिंग्स करनी है उसके उपरांत तीन महीने में इसको वो स्टार्ट कर देंगे।
आपको बता दें कि शिमला के माल रोड पर टनल हॉल का भवन 114 साल पुराना है। इस भवन का निर्माण ब्रिटिश काल में हुआ था और टाउन हॉल भवन का जीर्णोद्धार एशियाई विकास बैंक द्वारा वित्त पोषित लगभग 8 करोड़ रुपए की लागत से किया गया है। पहले इस भवन में नगर निगम का कार्यालय होता था, लेकिन जीर्णोद्धार होने के इस भवन में केवल महापौर और उप महापौर के बैठने के लिए ही जगह दी गई है, जबकि धरातल और ऊपरी मंजिल व्यावसायिक प्रयोग के लिए दिए जा रही है। k Channel के लिए शिमला से पुष्पेंद्र कुमार की रिपोर्ट।